Hello friends, railway group D की आज जो परीक्षा हुई थी 22 अगस्त को, उसकी तीनों शिफ्ट के क्वेश्चंस आज हम लोग डिस्कस करेंगे, जिसमें न्यूमेरिकल्स भी डिस्कस करने वाले हैं हम लोग। सारे क्वेश्चंस यानी कि टोटल आपके 100 प्लस क्वेश्चन यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और इसकी पीडीएफ भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। तो चलिए जानते हैं आज कौन से क्वेश्चंस पूछे गए थे आज के दिन में 22 अगस्त को। पहला क्वेश्चन था, where is India's first graphene innovation centre is established, यानी भारत का पहला ग्राफीन नवाचार केंद्र कहाँ स्थापित किया गया था? तो ये केरला में स्थापित किया गया था। दूसरा क्वेश्चन है, where was world athletics race walking team championship was organised, यानी विश्व athletic race walking team championship का आयोजन कहाँ किया गया था? स्पोर्ट्स से current affairs पूछा जा रहा है आपका 2022 का, तो ये मस्कट ओमान में खेला गया था। उसके बाद इन जनवरी 2022 which sports was organised in Mumbai and Pune, 2022 में मुंबई और पुणे में किस खेल का आयोजन किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? AFC women's Asian cup हुआ था, जिसमें विनर कौन रहा था? चाइना पीआर विनर थी। सेकंड कौन था? South Korea. उसके बाद पूछा गया था which state launched Bharosa centre Yojana for womens and children one stop sports centre, यानी कि किस राज्य ने महिलाओं और बच्चों के लिए एक स्टॉप स्पोर्ट्स सेंटर के लिए भरोसा केंद्र योजना शुरू करी है? तो भरोसा सेंटर योजना पूछी थी आपसे, जो कि किसके लिए है? बच्चों और महिलाओं के लिए है, जो कि स्पोर्ट्स सेंटर रहने वाला है। तो वो कहाँ खोला गया है? तेलंगाना में। उसके बाद पूछा गया था who is Indian Mexican scientist received Padma Bhushan award. पूछा गया था भारतीय मैक्सिकन वैज्ञानिक कौन है जिन्हें पद्म भूषण पुरस्कार मिला है? तो वो कौन है? संजय राजाराम है। अपॉइंटमेंट से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं आपके, देखिए। और इसके बाद पूछा गया था आज Indian army signed memorandum for Konkur anti guided missile with, यानी कि भारतीय सेना ने कोंकुर एंटी जो आपकी मिसाइल थी उसके लिए समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर किस कंपनी से किया है? तो वो भारत डायनेमिक्स लिमिटेड है। ये जो भारत डायनेमिक्स लिमिटेड है ये इनको आर्मी को, इंडियन आर्मी को कुछ पैसे देगी ताकि ये जो कोनकुर एंटी गाइडेड मिसाइल है ये परचेज कर सकें। उसके बाद पूछा गया था where is Indian central language centre is situated, भारतीय केंद्रीय भाषा केंद्र कहाँ स्थित है? तो आपकी मसूरू में स्थित है। पूछा गया था कि जीएसटी कब लॉन्च किया गया था, जीएसटी कब स्टार्ट किया गया था? तो जीएसटी आपका 1 जुलाई 2017 को शुरू किया गया था। छोटा नागपुर प्लेटू कहाँ स्थित है पूछा गया था। छोटा नागपुर पठार कहाँ स्थित है? झारखंड के राज्य में स्थित है। दूसरा क्वेश्चन है after death of Raja Ram Mohan Roy who was leader of Brahmo Samaj. Brahmo Samaj की स्थापना तो राजा राम मोहन रॉय ने करी थी, लेकिन इनके मृत्यु के बाद कौन राजा, कौन लीडर बना था? तो इनके बदवे नाथ टैगोर जी हैं, ये लीडर बने थे। इन्होंने तत्वबोधिनी सभा जो थी उसकी भी स्थापना इन्होंने ही की थी।
दूसरा क्वेश्चन था, पूछा था कि ये आपका इंडियन पॉलिटी है कि how many subject are there in eleventh schedule of Indian constitution. भारतीय संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में कितने भाग हैं, कितने विषय हैं? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा उनतीस विषय हैं टोटल। दूसरा क्वेश्चन है who does the work of giving legal advice to head of states, यानी कि राज्य के मुखिया को कानूनी सलाह देने का काम कौन करता है? तो वो कौन है? अटॉर्नी जनरल, एडवोकेट जनरल होता है, जिसको महाधिवक्ता कहते हैं। जो अटॉर्नी जनरल है वो आपका अकाउंट्स के उस पर सलाह देता है, बट यहाँ पर लीगल एडवाइस देता है किसके लिए? जो कानूनी कार्रवाई होती है उसकी सलाह देने के लिए होते हैं एडवोकेट जनरल। देखिए बौद्ध धर्म का कौन सा पवित्र ग्रंथ है पूछा था, तो त्रिपिटकाज है, सबको पता है त्रिपिटक है, जो कि पवित्र ग्रंथ है बुद्धिज्म की। Which type of system is in which government has control on both and centre, यानी कि वो कौन सा टाइप, कौन सी गवर्नमेंट सरकार है जो कि कौन से टाइप की सरकार है जो कि आपका दोनों जगह कंट्रोल रख सकती है, स्टेट और सेंटर में दोनों पर, तो वो फेडरल होता है, फेडरल टाइप ऑफ गवर्नमेंट होती है जिसमें कि कंट्रोल दोनों पे रखा जाता है। आपका स्टेट भी है, जैसे कि आपका यूनियन टेरिटरी ले लीजिए, दिल्ली है, वहाँ पर जैसे कि कोई भी स्टेट हो उसका कंट्रोल स्टेट पे भी रहता है बहुत मामलों में और सेंटर पे भी रहता है। तो कॉन्करेंट लिस्ट आपने देखी होगी, वही है। जैसे कि आपका हो गया मेडिसिन का क्षेत्र, यहाँ पर क्या होता है कि केंद्र पर भी इसका शासन रहता है कंट्रोल, और राज्य पर भी रहता है सरकार का। अब देखिए दूसरा क्या है कि पवन की क्रिया द्वारा निर्मित अर्ध चंद्राकार रेत की टीले को क्या कहते हैं, यानी कि क्रीसेंट शेप्ड जो सैंड ड्यून्स होते हैं जो कि हवा के कारण बन जाते हैं। हवा क्या करती है कि बहती है रेगिस्तान एरिया में, तो क्या होता है कि रेत के बड़े-बड़े पर्वत बन जाते हैं, तो उनको क्या कहते हैं, उनको बारखन कहते हैं। Wangala festival is celebrated by, Wangala उत्सव किसके द्वारा मनाया जाता है पूछा था, तो वांगला उत्सव आपका गारो ट्राइब ऑफ मेघालय द्वारा मनाया जाता है। पूछा गया था which is warm ocean current, यानी कि उष्ण महासागरीय धारा कौन सी है, तो वार्म ओशन करंट एल नीनो है, काफी बार इसके बारे में पूछा जाता है। In which scheme hundred days of employment is given, यानी कि किस योजना के तहत जो सौ दिन का रोजगार दिया जाता है, जो बेरोजगार हैं वो किस योजना के तहत दिया जाता है, तो मनरेगा है, इसी के तहत दिया जाता है। उसके बाद पूछा था कि regional rural bank act was passed in which year, यानी कि क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था, तो ये सन उन्नीस सौ छिहत्तर को पारित किया गया था। जिनको भी ये पीडीएफ चाहिए हो वो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, तो यहाँ पर आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी, एक्सप्लेनेशन के साथ मिल जाएगी। What is the traditional water harvesting system of Madhya Pradesh, यानी कि मध्य प्रदेश की पारंपरिक जल संचयन प्रणाली पूछी थी, वो कौन सा होता है, पैट सिस्टम होता है। इसमें क्या होता है कि पैट सिस्टम में आपको हम बता देते हैं क्या होता है कि जैसे कि आपकी वर्षा हो रही है तो यहाँ पर एक लो लैंड बना देते हैं, यानी निचले हिस्सा बना देते हैं, और यहाँ पर क्या बना देते हैं, तालाब बना देते हैं। तो जब बारिश होती है तो ये ढलान के कारण क्या होती है, जाकर यहाँ पर इकट्ठा हो जाती है। यहाँ पर कुछ स्रोत भी रहते हैं जल के, जो ग्राउंड वाटर भी मेंटेन करते रहते हैं। तो इससे क्या होता है कि नीचे भी वाटर कलेक्ट हो रहा है, ऊपर भी हो रहा है, तो यहाँ पर इवेपोरेशन भी कम होता है, तो काफ़ी ज़्यादा पानी की बचत की जाती है यहाँ पर। तो पैड सिस्टम यहाँ का आंसर हो जाएगा। उसके बाद पीसी महालनोबिस द्वारा किस संस्थान की स्थापना की गई थी? तो इंडियन स्टैटिकल इंस्टीट्यूट है, इसकी स्थापना 17 दिसंबर सन 1931 को पीसी महालनोबिस ने करी थी। अब हम लोग साइंस के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे कि साइंस में आज क्या क्या क्वेश्चंस पूछे गए थे। फर्स्ट शिफ्ट का हम लोग डिस्कशन कर रहे थे। इसमें देखते हैं कि if image is formed equal to object in concave mirror then object is placed at, यानी कि यदि अवतल दर्पण में वस्तु के बराबर प्रतिबिंब बनता है तो वस्तु को किस स्थान पर रखा गया है। ये चीज मैंने आपको बताई थी, टेबल एक दिया था कि जब भी बराबर बनेगा एक ही कंडीशन में बराबर बनती है। कब बनती है? जब आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर पे, यानी कि जो आपका टू एफ पे इमेज बनती है, या आपका लेंस होता है, यहाँ पर एफ होता है, यहाँ पर टू एफ होता है, तो इसी को सेंटर ऑफ कर्वेचर भी कहते हैं। तो यहाँ पर जब प्रतिबिंब आप ऑब्जेक्ट रखेंगे तो आपकी इमेज भी कहाँ बनेगी, यहाँ पर आके कहीं इमेज बनेगी, ठीक है, इसी जगह यानी कि टू एफ पे, और इसी के बराबर बनेगी, सेम हाइट की बनेगी। तो क्या हो जाएगा, एट सी हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे, if refractive index of a medium is 1.5 what will be the speed of light in that medium. ठीक है, यदि किसी माध्यम का अपवर्तनांक 1.5 है, मध्यम में प्रकाश की चाल बताइए उस माध्यम में। अब इसका देखिए कैसे सॉल्व करते हैं हम लोग, इसका आप लोग सॉल्यूशन देखिए। इसमें क्या दिया हुआ है कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, 1.5। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बराबर होता है speed of light, speed of light in vacuum, in vacuum upon speed of light in medium. तो ये दो होता है। अब स्पीड ऑफ लाइट क्या होती है सभी को पता है, हम फॉर्मूले में रखेंगे 1.50 है, इसको हम लोग फॉर्मूले में रखेंगे तो स्पीड ऑफ लाइट क्या होती है सबको पता है, three into ten to the power eight, ये होती है स्पीड ऑफ लाइट। अपॉन पूछा था स्पीड इन मीडियम, हमको यही निकालना है। तो अब हम क्या करेंगे, ये डेढ़ को हम इसे काट देंगे, तो ये डेढ़ से ये कट जाएगा, तो डेढ़ दूना तीन होता है, ये ऊपर आ जाएगा, तो स्पीड कितनी हो जाएगी, two into ten to the power eight metre per second speed in medium हो जाएगी। ठीक है, ये ऐसे आपको करना था। ये देखिए ये उसी पर है। इफ स्पीड ऑफ लाइट, दो सवाल इसी फॉर्मूले पे आपके पूछे गए थे सेम शिफ्ट में। If speed of light in medium is 2.25 and ten to the power eight and speed of light in medium B is इतना, what will be the refractive index. अब यहाँ पर आप लोग देखिए कैसे करना है। दिया है यदि प्रकाश की गति उस मीडियम में कितनी है, एक मिनट, हम्म। प्रकाश की गति कितनी है उसमें, मीडियम ए में 2.25 है, into ten to the power eight है। फॉर्मूला भी अभी मैंने बताया था रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का क्या होता है। अगर दो मीडियम दिए हैं तो मीडियम ए का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऊपर हो जाएगा और नीचे दूसरे का। दूसरा कितना दिया हुआ है, 2.2 into ten to the power eight दिया है। अब आपको इसको क्या करना है कि डिवाइड कर देना है, टेन के power ten to the power eight cut जाएगा। आपको सीधा सीधा क्या करना है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या आ जाएगा, वन पॉइंट आपका आ जाएगा वन टू फाइव करके आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आ जाएगा। ठीक है, तो यही करना था, डिवाइड कर देते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में। अब वायर, ये दूसरा Numerical आप लोग देख लीजिए, ये पूछा गया था कि 100 ओम के प्रतिरोध में एक तार को एक बंद वृत्त बनाने के लिए मोड़ा जाता है। वृत्त को किसी व्यास के अंत में दो बिंदुओं के बीच प्रभावी प्रतिरोध क्या होगा, यानी कि इफेक्टिव रेजिस्टेंस बताना है। अब वायर 100 मीटर, 100 ओम का एक आपका वायर है, उसको क्या करते हैं, गोलाकार में बना देते हैं। तो दोनों की जो व्यास होगा उसके बीच में आपको बताना है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या होगा। जैसे कि ये आपका तार है, ये गोल सा, आपने इसको गोल मोड़ दिया और यहाँ पर जब व्यास का एंड आएगा, यहाँ पर ये डायमीटर का पूछा है, यहाँ पर क्या होगा, इसी एरिया पर मतलब डायमीटर पर आपका इफेक्टिव रेजिस्टेंस पूछा है। तो ये पूरा 100 है तो आधा कितना होगा, ये 50 हो जाएगा और ये भी 50 हो जाएगा। अब इसके मध्यांतर पूछा है, यानी कि व्यास के यानी डायमीटर के उस पर पूछा है इक्विवेलेंट, तो क्या होगा कि ये ऐसे बताइए आप लोग का कनेक्ट रहता है, एक ये ओम और ये यहाँ से दो लाइन जोड़ दी जाती है, तो ये आपका पैरेलल ही तो हो जाता है, तो ये पैरेलल हो जाएगा। तो क्या करेंगे, वन अपॉन फिफ्टी करेंगे प्लस वन अपॉन फिफ्टी करेंगे तो आपका वन अपॉन आर आ जाएगा, यानी इफेक्टिव रेजिस्टेंस आ जाएगा। अब जब आप इसको यूं करेंगे तो ऊपर दो आएगा, ये पचास आएगा, जब रिवर्स करेंगे तो क्या आ जाएगा, पच्चीस आ जाएगा, आपका रेजिस्टेंस क्या आ जाएगा, पच्चीस ओम आंसर आ जाएगा। ठीक है, आगे देखिए, पूछा था आवर्त सारणी के कौन से समूह तत्व अम्लीय ऑक्साइड बनाते हैं, तो which group element in periodic table forms acidic oxide, तो वो सोलहवां ग्रुप होता है जो कि आपका एसिडिक ऑक्साइड्स बनाते हैं। Which is first and last element that follows Newlands law, Newlands, Newlands का ऑक्टेट लॉ कौन पहला पहला कौन सा फॉलो करता है और आखिरी कौन सा फॉलो करता है एलिमेंट पूछा था। ऑक्टेव लॉ में क्या होता है कि पहली और आठवीं जो होता है उसका क्या होता है, प्रॉपर्टीज सेम होती हैं। तो पहले से शुरू होता है हाइड्रोजन जो ऑक्टेव रूल फॉलो करता है, लास्ट है आपका थोरियम जो ऑक्टेव रूल फॉलो करता है।
उसके बाद माइटोसिस और मियोसिस डिवीजन पूछा था आपसे, थ्योरी दी थी, डायग्राम देके कुछ पूछा गया था आपसे। तो यहाँ पर माइटोसिस देख लीजिए और मियोसिस देख लीजिए। इसमें क्या होता है, डुप्लीकेट बनाते हैं क्रोमोसोम्स, और यहाँ पर क्या होता है कि अपने हाफ क्रोमोसोम्स कर देते हैं। तो ये देखिए यह हाफ हो जाएगा और इसमें क्या होता है कि डुप्लीकेट ही बना देते हैं सेम सेम, यहाँ पर हाफ हो जाता है। ये देखिए पूरा फुल था, अब यहाँ पर हाफ हो गया है, मतलब कि ये हाफ अपना चेंज कर लेते हैं, बट ये डुप्लीकेट सेल डिवाइड हो जाते हैं। तो ये आपका माइटोसिस मियोसिस से आपका डायग्राम देके पूछा गया था। उसके बाद what is the nature of metal oxides, तो जो भी मेटल ऑक्साइड्स होते हैं जैसे एम जी ओ, तो ये क्या हो जाता है, ये क्या होता है, अल्कली होता है, मतलब कि क्षारीय हो जाता है, बेसिक इन नेचर हो जाता है, क्योंकि हाइड्रोजन आयन ज़्यादा आ जाते हैं। उसके बाद आया है कि what are the number of pairs of autosomes in human body, मानव शरीर में ऑटोसोम्स के कितने जोड़े होते हैं, तो 22 ऑटोसोम्स होते हैं। उसके बाद देखिए कि ये जो रिएक्शन दे रखी थी आपसे F E two O three plus two A L, और उसके बाद ए एल्यूमिनियम ऑक्साइड बना था और आयरन हुआ था। तो इसमें पूछा है कि कौन से एलिमेंट में रिडक्शन हुआ है, कौन से में ऑक्सीडेशन हुआ है, यानी कि किसमें अपचयन हुआ है और किसमें ऑक्सीकरण हुआ है। तो आपको हम बता देते हैं, जिसमें मैंने बताया था ऑक्सीजन जिससे जाएगा उसका क्या होगा, रिडक्शन होगा, और जिसमें ऐड होगा उसका क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा, ऑक्सीकरण होगा। तो आप देखिए किससे हट रहा है ऑक्सीजन, आयरन से हट रहा है, तो किसका किसका हो रहा है बताइए। तो इसमें एल्यूमिनियम का देखिए आयरन का रिडक्शन हो रहा है और एल्यूमिनियम का ऑक्सीडेशन हो रहा है, क्योंकि aluminium A L two O three बन रहा है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड बन रहा है, ऑक्सीजन ऑक्साइड ऑक्सीजन ऐड हो रहा है तो ऑक्सीडेशन होगा, यहाँ से हट रहा है। यीस्ट किसके लिए यूज किया जाता है, तो ब्रेड के मेकिंग के लिए यीस्ट का यूज किया जाता है। Which acid is present in stomach for digestion, भोजन पाचन के लिए पेट में कौन सा अम्ल उपस्थित होता है, तो वो एच सी एल होता है। उसके बाद ये आप लोग Numerical देखिए, Numerical पूछा था कि 5 वोल्ट है, उसके बाद करंट इतना दिया है, रेजिस्टेंस आपको निकालना था, तो आई मिलीमीटर में दिया है तो आप इसको मीटर में चेंज करेंगे तो कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, zero point two five ampere अब करंट आ जाएगा। उसके बाद आपसे वोल्ट 5 वोल्ट पूछा है तो V is equals to I R वाला फॉर्मूला लगा देंगे, V is equals to I R वाला, यानी कि आर बराबर कितना हो जाएगा V upon I, तो V 5 है, आई कितना है पॉइंट जीरो जीरो टू फाइव। यहाँ से आप देखिए जीरो जीरो हटाएंगे तो एक दो तीन जीरो बढ़ेगा, इससे काटेंगे तो दो बार जाएगा, तो यानी कि 2000 ओम आपका आंसर आ जाएगा। दूसरा देखिए, what happens when ethanol reacts with sodium, क्या होता है जब इथेनॉल सोडियम के साथ प्रक्रिया करता है, तो जो आपके हाइड्रोजन बबल्स होते हैं, हाइड्रोजन गैस रिलीज होती है बबल फॉर्म्स में।
Which is reproduction organ of flower, पुष्प के जनन अंग कौन से होते हैं? तो स्टेमिन और कार्पल, जिनको पुनकेसर कहते हैं। रेजिस्टेंस किस पे डिपेंड नहीं है, यानी प्रतिरोध किस पे निर्भर नहीं करता है, तो किस पे किस पे निर्भर करता है? R is equals to resistivity upon L upon A, यानी लेंथ पर, एरिया पर, और ये उसकी प्रॉपर्टीज होती हैं, जैसे कि उसका टेम्परेचर हो गया, उसका और भी मटेरियल हो गया, तो रजिस्टिविटी इन पे डिपेंड करती है। तो उस पर जितना करंट बह रहा है उससे नहीं, धारा से नहीं कोई मतलब है। Which organ controls human body, कौन सा अंग मानव शरीर को नियंत्रित करता है? तो आंसर क्या हो जाएगा? नर्वस सिस्टम है जो मानव शरीर को नियंत्रित करते हैं। क्वेश्चन देखिए आपके इसी से लगातार क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं लेंस से। If image is placed at double distance of focus of convex lens then what will be the magnification. अब देखिए मैंने अभी अभी आपको बताया था, सेम क्वेश्चन पूछ लिया है, बस भाषा चेंज करके। ये आपका लेंस है, मैंने बताया था ये एफ होता है और ये टू एफ होता है। जब भी टू एफ पे कोई चीज़ बनेगी तो क्या होगा, ये कॉन्वेक्स लेंस में होगा तो इसी तरफ बनेगी, इसी जगह बन जाएगी और सेम लेंथ की बनेगी। तो मुझे ये बताइए कि इसमें पूछा था कि आपका मैग्निफिकेशन पूछा है, ठीक है। सेम क्वेश्चन है, ये एफ है, ये टू एफ है, और मुझे बताइए कि मैंने कहा था ये सेंटर ऑफ कर्वेचर भी होता है। जब आपकी इमेज यहाँ पर बनेगी तब क्या होगा, सेम साइज की बनेगी, जब सेंटर ऑफ कर्वेचर पर रहता है सेम साइज की बनती है, मतलब मैग्निफिकेशन आपका क्या आएगा, वन ही आएगा, मतलब बराबर बनेगी तो वन आएगा, ठीक है। और कहाँ बनेगी, इस तरफ बनेगी, राइट हैंड साइड बनेगी, तो यहाँ पर प्लस होता है, लेकिन मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है कि माइनस वी अपॉन यू, यानी कि सेम बनेगी तो माइनस का तो रहेगा ही, माइनस नहीं रहेगा, मान लीजिए कि माइनस तो रहेगा ही क्योंकि इमेज आपकी लेफ्ट हैंड साइड रहती है, तो माइनस का इमेज रखेंगे, उसके बाद क्या होगा, प्लस का ऑब्जेक्ट भी साइज वन है तो क्या आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा, जब डिवाइड करेंगे माइनस से तो माइनस वन मैग्निफिकेशन इसका, यानी कि आवर्धन माइनस वन आएगा। कौन सा गैर बायोडिग्रेडेबल कचरा है, यानी नॉन बायोडिग्रेडेबल कौन सा है, प्लास्टिक है जो कभी गलता नहीं है। कौन सा सॉल्यूशन फिनोल्फथलीन को पिंक कर सकता है, यानी कौन सा घोल फिनोल्फथलीन को गुलाबी कर सकता है, तो वो क्षारीय यानी अल्कली, अल्कली जो है फिनोल्फथलीन को पिंक कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, which of the following conducts electricity, निम्नलिखित में से कौन बिजली का संचालन करता है। आप मुझे बताइए कि बिजली कौन संचालन करेगा, जो मेटल्स होंगे, जो मतलब कि ठोस चीज़ें होंगी, लग वो ठोस है लेकिन उसमें नहीं इलेक्ट्रिक कंडक्ट हो सकती, इंसुलेटर होता है वो। यहाँ पर मेटल, जितने भी मेटल्स होते हैं उसी से बिजली कंडक्ट हो सकती है, गैस से नहीं हो सकती। बी आर गैस है, हीलियम गैस है, आर्गन गैस है। ये मुझे बताइए कि हवा में कभी आपको करंट लगा है? हवा में कभी कहीं करंट नहीं लगता, क्योंकि जो है गैस होती हैं ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करती हैं। अगर हवा से गैस से अगर कंडक्ट करने लगे हीट तो इतनी सारी नाइट्रोजन ऑक्सीजन है कि आप लोग जिंदा ही नहीं रह सकते हैं। Store house of cell is known as, यानी कि सेल के स्टोर हाउस को क्या कहते हैं, ल्यूकोप्लास्ट कहते हैं।
What is electromagnetic induction पूछा है, क्या होता है? तो a current produces because of voltage production, यानी कि जो करंट प्रोड्यूस होता है किसकी वजह से, जो आपका मैग्नेटिक फील्ड में चेंज की वजह से, तो उसको क्या कहते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। जैसे आप लोग जनरेटर में क्या होता है कि जो जनरेटर आपके होते हैं जो बिजली बनाते हैं, उनमें क्या होता है कि दो कॉइल्स लगे होते हैं मैग्नेटिक्स के। उसमें क्या होता है कि चुंबक जो है कोई भी आयरन का मेटल का कोई भी हिलाया जाता है, जो जनरेटर का काम होता है हिलता है, तो क्या होता है यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड में चेंजेस आते हैं, तो यहाँ पर क्या होता है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, तो उसी को कहते हैं क्या, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। आगे देखिए, पराक्रम दिवस किसकी जयंती पर मनाया जाता है? तो पराक्रम दिवस आपका सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती पर मनाया जाता है। Which state government has to allot separate budget for children, मतलब किस सरकार ने अलग बजट बच्चों के लिए बनाना शुरू कर दिया है, तो वो कौन से है, मध्य प्रदेश की सरकार है। देखिए कॉमनवेल्थ गेम्स रिसेंट का हुआ है, अभी यहाँ से भी क्वेश्चंस बनने लगे हैं। कॉमनवेल्थ गेम्स आगे के बच्चे जिनका पेपर है देख के जरूर जाएंगे कॉमनवेल्थ गेम्स का। तो फ्लैग बैरर कौन था ओपनिंग सेरेमनी का, यानी ध्वजवाहक कौन था उद्घाटन समारोह का, तो वो कौन था, आपकी पीवी सिंधु थी और मनप्रीत सिंह थे, ये हॉकी के कैप्टन रहे हैं। Where is Saint Thomas Basilica church is situated, Saint Thomas Basilica church कहाँ पर है, बेसिलिका चर्च, तो ये तमिलनाडु में स्थित है। अंडर 19, ये अंडर 19 पूछा जा रहा है। अंडर 19 जो आपका वर्ल्ड कप हुआ था उसमें भारत ने किसको हराकर विजेता बना था, तो वो कौन था, इंग्लैंड को हराकर इंडिया टीम ने ये कप अपने नाम किया था। वित्त वित्त आयोग के पंद्रहवें अध्यक्ष पूछा था कौन है, वित्त आयोग के पंद्रहवें अध्यक्ष कौन है, तो वो नंद किशोर सिंह है। आगे बढ़ेंगे हम लोग। Panchayati Raj is described in which part of constitution. Panchayati Raj से देखिए लगातार क्वेश्चंस बन रहा है, दोनों तीनों शिफ्ट में इस बार पंचायती राज से क्वेश्चन पूछा है, तो पंचायती राज टॉपिक जरूर करके जाइएगा। पंचायती राज किस भाग में है, तो आपके नाइन्थ पार्ट में है, ninth part of Indian constitution. Which committee recommended about fundamentals, fundamental duties, duties कर लीजिएगा, ड्यूटीज। किस समिति ने मौलिक अधिकार के बारे में सिफारिश की थी, तो वो कौन है, सरदार सिंह स्वर्ण, सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी ने। उसके बाद which firm is going to acquire Neo finance banking, यानी कि जो नियो फाइनेंस बैंकिंग है इसको कौन लेने वाला है, तो वो ओला ने डिक्लेयर कर दिया है कि अब ये इसको परचेज करेगी। How many classical languages are there in India, Bharat में कितनी शास्त्रीय भाषाएं हैं, तो कुल छह शास्त्रीय भाषाएं हैं। Which state launch Bhimrao Ambedkar Dalit Laghu Yojana, किस राज्य ने भीमराव अंबेडकर दलित योजना का शुभारंभ किया है, तो वो कौन सी सरकार है, राजस्थान की सरकार है। Sissu Darshan Utsav is celebrated in which state, Sissu Sindhu जो आपका सिंधु दर्शन उत्सव है किस राज्य में मनाया जाता है, तो वो लद्दाख में मनाया जाता है सिंधु दर्शन उत्सव।
जो आपकी पृथ्वी की ऊपरी परत हट जाती है हवा के कारण, उसको क्या कहते हैं? इरप्शन कहते हैं। हवा के कारण, पानी के कारण, किसी भी कारण। पर्यावरण की रक्षा के लिए प्लास्टिक बैग के स्थान पर किस बैग का उपयोग किया जाता, जाना चाहिए ताकि पर्यावरण सुरक्षित रहे? तो पेपर बैग्स हम लोग उपयोग करेंगे तो हमारे देश का पर्यावरण, जो पर्यावरण है वो सलामत रहेगा। अब आप मुझे ये बताइए कि ऐसा ही क्वेश्चन नहीं पूछा गया था जिनका सत्रह अगस्त को पेपर था कि कौन सा बैग लेना चाहिए, तो उसमें था ऑप्शन में जूट बैग, यहाँ पर पेपर बैग ऑप्शन में था तो पेपर बैग सही हो जाएगा। आगे चलिए, पूछा था which of the following is true, यानी M G O H two plus H C L M G C L plus H two O बनाता है, तो ऑप्शन आपको ये दे रखे थे कि कौन सा रिएक्शन होगा। तो आप मुझे बताइए कि ये एम जी ओ एच क्या है, ये आपका क्या है, बेस है, ऑक्साइड्स बेस बनाते हैं मेटल ऑक्साइड्स। उसके बाद ये क्या है, ये आपका एसिड है, तो क्या होता है बेस प्लस एसिड कौन सा रिएक्शन बनाते हैं, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन बनाते हैं। Which of the following work on the basis of heating effect of electric current, निम्नलिखित में से कौन विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव के आधार पर कार्य करता है? ऑप्शन है hair dryer, lift, fan, motor. मुझे ये बताइए कि जो है इलेक्ट्रिक इफेक्ट ऑफ जो आपका है हीटिंग इफेक्ट, इसमें क्या होता है कि जैसे जो इलेक्ट्रिसिटी पास होगी उससे हीट जनरेट होगी, उसका काम हीट जनरेट करना होगा, जो हीट जनरेट, जनरेट करता हो इलेक्ट्रिसिटी से, उसी को कहते हैं कि हीटिंग इफेक्ट है इलेक्ट्रिक करंट का। तो हवा है, इलेक्ट्रिसिटी से गर्म हवा फेंकता है तो देखिए ये सही हो जाएगा, बाकी लिफ्ट गर्म से चलती है नहीं, गर्म होकर फैन नहीं, मोटर भी गर्म होकर नहीं चलता है। तो गर्म से क्या होता है, हेयर होता है, इलेक्ट्रिसिटी से गर्म हेयर ड्रायर करता है। Why C H four plus can not become, यानी कि C H plus four ion क्यों नहीं बन सकता है? क्योंकि इसलिए नहीं बनता क्योंकि बहुत सारी एनर्जी जो है लग जाएगी रिलीज करने में इलेक्ट्रॉन्स को। आदमी एक करेगा, दो करेगा, चार चार इलेक्ट्रॉन्स अगर रिलीज करेगा तो बहुत सारी इसको एनर्जी लगेगी, इसलिए रिलीज नहीं करता। तो क्या करता है कि सी एच फोर जैसे बनता है तो इसमें चार फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो ये चार हाइड्रोजन एटम्स को ऐड करके कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है, यानी कि टेट्राहेड्रन बॉन्ड बनाता है ये। आगे बढ़ते हैं, angle of deviation is present in between. पूछा था कि किसके बीच में विचलन कोण होता है। विचलन कोण क्या होता है? देखिए अगर ये आपका प्रिज्म है, इसमें अगर आपकी ये रे गई यूं जा रही है तो क्या होता है, रिफ्रैक्ट हो जाती है, यूं होती है। ये सीधी निकलनी होती है इसको, ये तो सीधी जानी होती है लेकिन ये मुड़ जाती है, तो इसके बीच में जो अंतर होता है, जो एंगल का अंतर आता है, उसी को कहते हैं एंगल ऑफ डेविएशन। ये कौन सा है, इंसिडेंट रे है। ये कौन सा है आपका, इमरजेंट रे है। इसके बीच का एंगल कौन सा है, तो एंगल ऑफ डेविएशन है। तो ये आपका ऐसे करना था। आगे देखेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन।
देखिए पावर पे क्वेश्चंस लगातार बन रहे हैं फिजिक्स में, पावर से आप लोग क्वेश्चन जरूर देखिए। If power of two lenses are minus three dioptre and five dioptre then what will be the focal length. अब मुझे आप ये बताइए कि डायोप्टर का मैंने फॉर्मूला क्या बताया था आप लोगों को, पी बताया था बराबर P one plus P two होता है, जितनी भी पावर्स होंगी आप सबको ऐड कर लेंगे। तो जब आप ऐड करेंगे तो माइनस थ्री और माइनस फाइव, माइनस थ्री और फाइव को ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका, टू डायोप्टर आ जाएगा। अब फोकल लेंथ पूछी थी मैंने, क्या बताया था, पावर किस में होती है कि वन अपॉन एफ होता है, तो एफ क्या आ जाएगा, वन अपॉन पी आ जाएगा, तो यानी कि वन अपॉन टू आ जाएगा। इसका आंसर क्या आ जाएगा, पॉइंट फाइव। अगर ये आपसे पूछा गया होगा किसमें, अगर आपका ये सेंटीमीटर में पूछा गया होगा तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगा आपका, फिफ्टी सेंटीमीटर फोकल लेंथ आपकी आंसर आ जाएगी। ठीक है, तो ये आपका Numerical था, डायोप्टर से इजीली कर सकते हैं। If radius of curvature is minus twenty what will be the focal length. ये तो सिंपल सा है, आधा होता है, मैंने अभी अभी आपको बताया, इसी पे आ रहा है। रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है किसके बराबर होता है, टू एफ के बराबर होता है। तो जब ये टू माइनस ट्वेंटी है तो फोकल लेंथ क्या हो जाएगा, माइनस टेन हो जाएगा। सिंपल सा है। आगे देखिए, which of the following was not described in Schleiden and Schwann book. निम्नलिखित में से किसने वर्णन नहीं किया था अपनी बुक में, किसका, तो प्लांट का वर्णन किया था, एनिमल का किया था, फंगी का किया था, लेकिन वायरस का नहीं किया था। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, वायरस। फ्लोएम ऊतक किसके परिवहन के लिए उत्तरदायित्व होता है, यानी किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फूड मटेरियल के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। जर्मियोग्राफ जियोमोर्फोग्राफी किसके लिए रिलेटेड है, यानी भू आकृति विज्ञान किसके लिए है, तो ये स्टडी ऑफ लैंडफॉर्म, जितने भी लैंडफॉर्म्स हैं आपके उनके स्टडी से जियोमॉर्फोलॉजी संबंधित है। Which of the following does not have double circulation, निम्नलिखित में से किसमें दोहरे परिसंचरण नहीं होता है। तो देखिए किसमें डबल सर्कुलेशन नहीं होता है, ह्यूमंस में होता है, दो बार यानी कि रक्त घूमता है, तो अपने बॉडी में तो होता है, स्नेक्स रेप्टाइल्स में होता है, बर्ड्स में होता है, लेकिन फिश में नहीं होता है। फिश में इकलौती वेल है जो मैमल्स में आती है, उसी में होता है। पीएच वैल्यू अगर two seven two nine eleven है तो इसको पीएच वैल्यू के अकॉर्डिंग अरेंज करना है कि H प्लस आयंस किसमें सबसे ज़्यादा रिलीज होंगे उसके अकॉर्डिंग अरेंज करना है। तो मुझे बताइए जो जितना ज़्यादा बेसिक होगा H प्लस आयंस इसमें सबसे ज़्यादा होंगे, तो सबसे ज़्यादा बेसिक पीएच वैल्यू कौन सा होगा, इलेवन होगा, उसके बाद नाइन वाला होगा, उसके बाद सेवन वाला होगा, उसके बाद टू वाला होगा, सबसे कम आयंस H प्लस के इसमें होंगे। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, eleven nine seven two. Fluorine, oxygen और सिलिकॉन को descending order of valency electrons के अकॉर्डिंग करना है। तो देखिए वैलेंसी इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, आउटर मोस्ट ऑर्बिट में जितने फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसी को वैलेंसी इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। तो आप लोग इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकालिए, फ्लोरीन का कितना हो जाएगा, तो इसका एटॉमिक नंबर होता है नाइन, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा टू कॉमा सेवन। ऑक्सीजन का क्या होता है, ऑक्सीजन का होता है आठ, तो ये क्या हो जाएगा दो कॉमा छः। सिलिकॉन होता है चौदह, तो ये हो जाएगा two comma eight comma four.
तो आप मुझे बताइए सबसे बाहर वाले सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स किसमें है? तो इसमें सात है, इसमें छः है, इसमें चार है। तो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स, वैलेंसी इलेक्ट्रॉन्स किसमें है? फ्लोरीन में है, फिर ऑक्सीजन में है, फिर सिलिकॉन में है। ऐसे ही देखिए दूसरा क्वेश्चन भी पूछा था, सेम इसी पे पूछ लिया था, aluminium, carbon, fluorine, hydrogen, which of the following has maximum electrons. तो उसी पे आप लोग कर लेंगे तो फ्लोरीन में सबसे ज़्यादा हमेशा रहेगा free electrons. In which of the following iron is found maximum. देखिए फ्लोरीन आप लोग कहते हैं मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इसीलिए मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव है क्योंकि सबसे ज़्यादा आउटर मोस्ट में इलेक्ट्रॉन सबसे ज़्यादा इसी के होते हैं। Which of the following has iron, निम्नलिखित में से सबसे ज़्यादा आयरन किसमें होता है? तो जैगरी, यानी कि आपके गुड़ में, जो आपका गुड़ होता है सबसे ज़्यादा आपका आयरन गुड़ में पाया जाता है। Which of the following properties must have to make filament of the electric bulb. जो आपका इलेक्ट्रिक बल्ब बनता है उसमें क्या प्रॉपर्टीज होनी चाहिए? उसमें यह होना चाहिए कि जब वो ग्लो करे, जब उसमें टेम्परेचर हाई हो, हाई टेम्परेचर पर वो ग्लो करे कि तो रोशनी दे पाए। Direction of electric current can be described by, तो विद्युत धारा की दिशा किसके द्वारा बताई जा सकती है? तो फ्लेमिंग राइट हैंड रूल के द्वारा बताई जा सकती है। Which of the following Ayurvedic medicine is found on Himalayas, निम्नलिखित में से कौन सी आयुर्वेदिक औषधि हिमालय में पाई जाती है? ये इसका आंसर मुझे नहीं पता है, ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है जिसको भी पता होगा। How many banks were nationalised during Indira Gandhi, ये तीसरी शिफ्ट आ गई है। इंदिरा गांधी के समय कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था? तो चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था। In which article formation of gram panchayat is described, देखिए ग्राम पंचायत से क्वेश्चन आ गया, तो आर्टिकल चालीस है जिसमें ग्राम पंचायत का संगठन के बारे में बताया गया है, गठन के बारे में। देखिए दो हज़ार नियुक्तियां से पूछ रहा है, दो हज़ार बाईस तक चीफ जस्टिस कौन थे? तो ललित उमेश ललित थे, Udit Umesh Lalit. What should be the age of Atal pension Yojana, Atal pension Yojana के लिए कितनी उम्र होनी चाहिए? अठारह से चालीस वर्ष। कोरबोरोक डे कब मनाया जाता है? तो ये पूछा गया था कोरबोरोक दिवस कब मनाया जाता है? तो उन्नीस जनवरी को मनाया जाता है हर साल। ये क्या है? ये आपका ऑफिशियल लैंग्वेज है त्रिपुरा की, ये ऑफिशियल स्टेट लैंग्वेज है यानी राष्ट्रभाषा है। Where is para badminton academy established, यानी कि पैरा बैडमिंटन अकेडमी कहाँ स्थापित करी गई है? तो ये लखनऊ में स्थापित करी गई है। Which village of Mizoram has become open defecation free village, यानी कि मिजोरम का कौन सा गांव खुले में शौच मुक्त गांव बन गया है? तो वो कौन सा गांव बन गया है? मुरघुल गांव। ये आपका मिजोरम में कौन सा गांव है? मुरगुलाव गांव, मुरगुलाव। तो ये पहला गांव बन गया है मुरगुलाव गांव। पूछा था कि what is chemical name of washing soda, washing soda का केमिकल नेम क्या होगा? N A two C O three हो जाएगा, यानी सोडियम बाइकार्बोनेट।
Which of the following countries will host FIFA, यानी निम्नलिखित में से कौन सा देश फीफा 2022 की मेजबानी करेगा? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? कनाडा, मैक्सिको और यूनाइटेड स्टेट्स भी है, आप यूएस भी कर लीजिए, यूनाइटेड स्टेट्स। तो तीन देश मेजबानी करेंगे 2026 के। तो हमें इतने क्वेश्चन आप जितने पूछे गए थे आज की डेट में 22 में, सारे डिस्कस कर लिए हैं न्यूमेरिकल्स के साथ। तो अगर आपको हमारा सेशन अच्छा लगा हो, मेहनत अच्छी लगी हो, तो चैनल को जरूर लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा।